आइए आज हम स्टडी करेंगे प्रश्न संख्या चौदह। कह रहा है निम्न परमाणुओं से इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण द्वारा धनायनों तथा ऋणायनों में विरचन को लुईस बिंदु प्रतीकों की सहायता से दर्शाइए। विरचन का मतलब निर्माण, तो जो धनायन और ऋणायन का निर्माण हो रहा है तो लुईस संरचना द्वारा हमको बना करके बताना है। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है हमारा के और एस। तो के देखिए, अगर के की बात की जाए तो के से देखिए हमने आपको बताया था कि जो पांचवा ग्रुप है, पांचवें के बाईं ओर जो आवर्त सारणी जो बनी है उसकी अगर हम बात करें तो पांचवें के बाईं ओर प्लस चार्ज रखना पसंद करेंगे, पांचवें के दाईं ओर के जितने भी तत्व हैं वो माइनस चार्ज रखना पसंद करेंगे मोटी मोटी भाषा में। तो यहाँ पर देखिए जो पोटेशियम है ये हमारा पहले वर्ग में आता है तो ये धन रखना पसंद करेगा, तो इसलिए देखिए पहले वर्ग में है तो एक धन रखना पसंद करेगा। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकला तो ये के प्लस बन गया, एक इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो धन चार्ज लिखते हैं, अगर एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा तो ऋण चार्ज लगाते हैं। तो पोटेशियम जो है, पोटेशियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो नीचे लिखा गया है। इसमें 19 इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसका परमाणु क्रमांक पोटेशियम का 19 होता है, तो 19 इलेक्ट्रॉन भी होंगे जब ये उदासीन होगा। हमने आपको बताया था कि जो उदासीन परमाणु होता है उसका जितना परमाणु क्रमांक होता है तो उसका मतलब ये होता है कि उसमें उतने ही प्रोटॉनों की संख्या होती है, और उदासीन है तो उतने ही इलेक्ट्रॉन भी होंगे। तो यहाँ पर देखिए 19 को लिखा गया तो दो कामा आठ कामा आठ कामा एक इस तरह लिख दिया गया। अब इससे एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो जो के प्लस बनेगा उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया है तो ये लास्ट वाला एक नहीं होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हमेशा बाहरी कक्षा से निकलते हैं। और हमने आपको ये भी बताया है कि बाहरी कक्षा से निकलते क्यों हैं, तो उसका कारण यह है कि बाहरी कक्षा न्यूक्लियस से यानी नाभिक से दूर होती है, नाभिक में प्रोटॉन होते हैं और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन जितना दूर होंगे तो आकर्षण बल उतना कम लगेगा, और जितना आकर्षण बल कम लगेगा तो उतना इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना आसान होगा। तो बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉन में चूंकि आकर्षण बल कम लगेगा इसलिए बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन निकलता है। तो ये बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन निकला तो दो कामा आठ कामा आठ हो गया के प्लस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब देखिए हम्म, ये दो बार उसी चीज को बना दिया है, इसलिए क्योंकि जो सल्फर है वो नीचे भी वही चीज है, सल्फर है, सल्फर हमारा छठवें वर्ग का तत्व है। छठवें का है, इसका मतलब छह इलेक्ट्रॉन होंगे बाहरी कक्षा में, छह होंगे तो इसको दो इलेक्ट्रॉन अगर मिल जाए तो ये अपना बाहरी कक्षा का जो विन्यास है उसको आठ पूरा कर लेगा। छह हैं इलेक्ट्रॉन, दो और मिल जाए तो आठ पूरे हो जाएंगे, और जैसे आठ पूरे हो जाएंगे वैसे ही जो है ये अक्रिय गैस की तरह व्यवहार करेगा और दुनिया का हर एक परमाणु अक्रिय होना चाहता है। तो यहाँ पर देखिए सल्फर यहाँ लिया गया है, सल्फर में दो दो चार दो छः इलेक्ट्रॉन है बाहरी कक्षा में, और इसमें जब दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो यस माइनस टू हो जाएगा और दो दो चार दो छः दो आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। माइनस टू लगने का मतलब है कि जो दो इलेक्ट्रॉन है ये किसी दूसरी जगह से आए हैं। अब देखिए तो अब जाहिर सी बात है इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो दो पोटेशियम से ये संयोग करेगा। क्यों? क्योंकि एक पोटेशियम से इसको केवल एक ही इलेक्ट्रॉन मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए सल्फर में छह इलेक्ट्रॉन है और चूंकि ये पोटेशियम ये पोटेशियम एक एक इलेक्ट्रॉन इसको दे रहे हैं तो इसलिए तीर सल्फर की ओर लगा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन ये ले रहा है और एक इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो देखिए एक डॉट पॉइंट यहाँ लगा है, एक डॉट पॉइंट यहाँ लगा है। तो ये जब दो सल्फर लेगा तो दो के हैं तो टू के प्लस हो गया क्योंकि दो के हैं और दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो टू के प्लस लिखा गया है एक साथ दोनों का। और यहाँ सल्फर दो इलेक्ट्रॉन ले रहा है और लेने के बाद छः के बाद बजाय इसमें आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो दो दो चार दो छः दो आठ हो गए और दो इलेक्ट्रॉन बाहर से लिखा लिया है तो माइनस टू लगा दिया। इस प्रकार से बनते हैं। अब सी ए तथा ओ के बारे में देख लेते हैं। तो कैल्शियम हमारा ये दूसरे वर्ग का तत्व है तो इसका मतलब है कि इसकी बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ पर देखिए बनाया कैल्शियम का, कैल्शियम में 18 इलेक्ट्रॉन होंगे, आठ दो दस, आठ अठारह दो बीस, बीस होंगे। उसको बनाया है तो दो कामा आठ कामा आठ कामा दो बनाएगा। इसको आवर्त सारणी आप लोग देख करके जब पढ़ेंगे तो किताब रख करके आवर्त सारणी रखिए पास में। तो ये जो है बाहरी कक्षा से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो दो इलेक्ट्रॉन निकले तो प्लस टू आ गया और दो इलेक्ट्रॉन जो निकले उनको आगे प्लस टू इलेक्ट्रॉन लिख दिया गया। तो इसका देखिए दो आठ आठ दो हो गया, दो इलेक्ट्रॉन निकल गए। तो अब जो कैल्शियम बचा उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ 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 हो गया। अब देखिए ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन छठवें वर्ग का तत्व है। जैसे यह दूसरे वर्ग का था तो हमने बताया था कि पाँच के इधर बाईं तरफ जितने भी तत्व होंगे वो इलेक्ट्रॉन निकालना पसंद करेंगे और पाँच के दाईं तरफ जितने होंगे वो इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करेंगे। तो छठवां है, पाँच के दाईं तरफ है, छठवें वर्ग का तत्व है ऑक्सीजन, तो छः के बाद इसमें दो बचते हैं, तो अगर दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो यह अक्रिय गैस की तरह व्यवहार करने लगेगा, तो दो इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करेगा। तो कैल्शियम से दो इलेक्ट्रॉन निकले तो सी ए प्लस टू बन गया, और ऑक्सीजन के यही दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास आ गए तो ये जो है ऑक्सीजन ओ माइनस टू बन गया। इसमें छह इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ पर देखिए आठ हो गए। तो इस प्रकार से बनता है। तो यहाँ पर देखिए कैल्शियम और ऑक्सीजन संयोग कर रहे हैं, कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन निकाल रहा है, तो यहाँ पर दो देखिए प्लस लगा दिया गया है। तो ये जो है यहाँ पर देखिए जो कैल्शियम है इससे दो इलेक्ट्रॉन निकल के ऑक्सीजन के पास आ रहे हैं, इसलिए दो डॉट डॉट बनाया है और दो तीर का निशान बनाया है। तीर के निशान का जो मुंह है वो ऑक्सीजन की तरफ है, जो बता रहा है कि इलेक्ट्रॉन इससे निकल के ऑक्सीजन के पास आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए दो इलेक्ट्रॉन निकले कैल्शियम के तो सी ए प्लस टू हो गया, दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास आए तो माइनस टू लग गया। अब देखिए ए एल तथा एन की बात करते हैं तो ए एल तीसरे वर्ग में है और नाइट्रोजन हमारा पांचवें में है। तो पाँच का मतलब है कि तीन इलेक्ट्रॉन अगर नाइट्रोजन के पास आ जाए, पांचवें वर्ग का मतलब इसकी बाहरी कक्षा में पांच इलेक्ट्रॉन होंगे, तो अगर इसको तीन मिल जाएं तो आठ हो जाएंगे। और एल्युमिनियम क्या है, तीसरे वर्ग का तत्व है, इसका मतलब इसकी बाहरी कक्षा से तीन निकल जाएं तो उसके पीछे वाली कक्षा में आठ रहेंगे, तो इसका भी अष्टक कंप्लीट हो जाएगा, इसका भी। अब देखिए तो क्या करेगा, ए एल तीन निकालना पसंद करेगा, तीन इलेक्ट्रॉन। तो ए एल में देखिए डॉट डॉट तीन बना दिया गया, यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन निकले तो थ्री ई लिख दिया गया, और यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद तीन धन चार्ज बनेगा तो प्लस थ्री लगा दिया गया। अब देखिए नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन में पांच इलेक्ट्रॉन है बाहरी कक्षा में, दो तीन चार पाँच, उनको दर्शा दिया गया, और तीन इलेक्ट्रॉन इसको मिलेंगे ये वाले जो ए एल में है, तो वो इसको जब मिले तो पाँच के बजाय इसमें आठ हो गए, तो दो दो चार दो छः दो आठ लिख दिया गया ब्रैकेट के अंदर, और चूंकि तीन इलेक्ट्रॉन बाहर से आए हैं इसलिए माइनस का थ्री लगा दिया गया। अब यहाँ पर देखिए ए एल तीन इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के पास आ रहे हैं, इसलिए डॉट डॉट तीन लिख बनाए गए, तीन डॉट तीन आ रहे हैं इसलिए तीन तीर लगाए गए, और नाइट्रोजन के पास आ रहे हैं तो तीर का मुंह नाइट्रोजन की तरफ किया गया, और A L plus three nitrogen minus three. Question number पंद्रह देखते हैं। कह रहा है हालांकि सी ओ टू तथा एच टू ओ दोनों त्रिपरमाणुक अणु हैं, परंतु एच टू ओ अणु की आकृति बंकित यानी मुड़ी हुई होती है, जबकि सी ओ टू की रेखिक आकृति होती है। ध्रुवी द्विध्रुव आघूर्ण के आधार पर इसकी व्याख्या कीजिए। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारा सी ओ टू है और एच टू ओ है, दोनों में तीन परमाणु हैं, लेकिन एच टू ओ हमारा मुड़ा हुआ यानी कोणीय है, जबकि सी ओ टू हमारा रेखीय यानी सीधी रेखा की तरह इसकी आकृति है। तो ऐसा क्यों है, इसकी व्याख्या करना है। तो देखिए यहाँ पर बता रहा है कि सी ओ टू तथा एच टू ओ दोनों त्रिपरमाणुक हैं, परंतु सी ओ टू अणु की रैखिक आकृति होती है, जबकि एच टू ओ अणु की आकृति बंकित यानी मुड़ी हुई होती है। अब देखिए एच टू ओ अणु का द्विध्रुव आघूर्ण 1.84 डायोप्टर होता है, जो एच टू ओ है। एच टू ओ अणु में ओ एच दो आबंध होते हैं। यहाँ पर देखिए एच टू ओ बनाया गया है तो एक ओ एच आबंध ये हो गया, एक ओ एच आबंध ये हो गया, ठीक ना। दोनों आबंधों की प्रकृति ध्रुवीय होती है। जो दोनों आबंध है इनकी प्रकृति ध्रुवीय होती है। ध्रुवीय का मतलब दो ध्रुव होते हैं, एक धन और एक ऋण। तो ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, इसलिए इस बंध के इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन अपनी ओर ज्यादा खींचेगा, इसलिए इस हाइड्रोजन पर प्लस डेल्टा चार्ज आ जाएगा और इस ऑक्सीजन पर माइनस डेल्टा चार्ज आ जाएगा। तो उसके कारण से जो है इसकी प्रकृति ध्रुवीय हो जाएगी। आबंध रेखीय न होने के कारण द्विध्रुव आघूर्ण दर्शाते हैं। अब चूंकि आबंध रेखीय नहीं है इसलिए ये द्विध्रुव आघूर्ण दिखाएंगे। जैसी बात है कि रेखीय नहीं है तो एच और एच पास पास हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, जो लोन पेयर होंगे, जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, जिनको लोन पेयर कहते हैं, उनका प्रतिकर्षण इन युग्मित इलेक्ट्रॉनों यानी जो आबंध इलेक्ट्रॉन है उनके प्रतिकर्षण से ज़्यादा होता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन अयुग्मित इसके ऊपर होंगे, यहाँ पर ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन में बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होंगे, तो छह इलेक्ट्रॉन होंगे तो दो बंध बना लिए और चार इलेक्ट्रॉन बच जाएँगे। तो चार इलेक्ट्रॉन को इस तरह से हम लोग दिखा देंगे चार इलेक्ट्रॉन। तो ये जो चार इलेक्ट्रॉन इस बंध को दबाएँगे तो ये इस तरह से कोणीय आकृति हो जाएगी। ये कारण है। इलेक्ट्रॉन में प्रतिकर्षण से आकृति बंकित हो जाती है। जो इलेक्ट्रॉन है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, लोन पेयर जिनको कहते हैं, उनमें जो प्रतिकर्षण होता है आपस में, उसके कारण ये इन बंध को दबाते हैं, इसलिए आकृति कोणीय यानी बंकित हो जाती है और कोण का मान एक सौ चार दशमलव पाँच डिग्री रहता है। अब देखिए अगली बात आ जाती है, अणु में दो सी डबल बॉन्ड ओ आबंध ध्रुवीय प्रकृति के होते हैं, लेकिन दोनों का प्रभाव समान एवं विपरीत दिशा में होने के कारण निष्क्रिय हो जाता है, अतः CO2 का अणु रेखीय अणु होता है। अब यहाँ पर देखिए क्या कंडीशन होती है। यहाँ पर कंडीशन ये हो जाती है कि यहाँ पर देखिए दोनों बातों में समझिएगा, यहाँ पर केंद्रीय परमाणु ऑक्सीजन है और केंद्रीय परमाणु पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन थे, वो प्रतिकर्षण कर रहे थे, तो ये बंध जो है इस तरफ मुड़ गए। लेकिन यहाँ पर कंडीशन क्या है कि जो कार्बन है इसकी बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन केवल रह सकते हैं, क्योंकि चौथे वर्ग का है, और चारों इलेक्ट्रॉन आबंध बना लिए। सी देखिए ये बंध बने हैं दो, तो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन इधर कार्बन के, दो इलेक्ट्रॉन इधर कार्बन के, क्योंकि हर आबंध में एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का रहेगा, एक ऑक्सीजन का रहेगा। तो ये दो आबंध हैं तो दो इधर हो गए, दो आबंध इधर हैं तो दो इधर, मतलब चार इलेक्ट्रॉन कार्बन के इसमें उपयोग हो गए। तो इसका मतलब ये केंद्रीय परमाणु जो कार्बन है इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचा। तो अब यहाँ पर प्रतिकर्षण के चांस ही नहीं है कि ऑक्सीजन को इधर मोड़ दे तो आकृति कोणीय हो जाए। इलेक्ट्रॉन तो इनके पास है ना, ऑक्सीजन के पास। तो ये ऑक्सीजन के पास जब इलेक्ट्रॉन बचे, दो भाग ले लिए तो चार बच जाएँगे, चार इसके पास बचेंगे, चार इसके पास। तो इन इलेक्ट्रॉनों का जो प्रतिकर्षण होगा तो ये जो है चूंकि बाहरी इलेक्ट्रॉन, बाहरी परमाणु के पास इलेक्ट्रॉन है, तो ये इधर को इसका इलेक्ट्रॉन खींचेगा, कार्बन के जो भी है बंध वाले, इधर को और ये इधर को। तो इधर इधर को जब जाएँगे तो एक दूसरे के प्रभाव को निष्क्रिय कर देंगे, क्योंकि दिशाएँ विपरीत हैं, तो इसलिए जो है इसकी आकृति रेखीय होती है। अब अगला क्वेश्चन है हमारे पास, कह रहा है कि द्विध्रुव आघूर्ण के महत्वपूर्ण अनुप्रयोग बताएँ।
द्विध्रुव आघूर्ण के महत्वपूर्ण अनुप्रयोग बताएं। आबंध की घूर्णता ज्ञात करने में, तो पहला इसका अनुप्रयोग क्या है द्विध्रुव आघूर्ण का यानी डाइपोल मोमेंट का, कि आबंध की घूर्णता ज्ञात करने में। यही बात है, उसका नाम है द्विध्रुव आघूर्ण, यानी जिस चीज में दो ध्रुव हों और वो घूमने लगे अपनी धुरी पर, घूमने का मतलब इधर उधर नहीं, अपनी धुरी पर, तो उसको द्विध्रुव आघूर्ण कहेंगे। तो आबंध की घूर्णता ज्ञात करने में ये फार्मूला होता है mu equal to E into D, यहाँ पर म्यू हमारा द्विध्रुव आघूर्ण है, ई हमारा इलेक्ट्रॉन का आवेश है और दो आवेशों के बीच जो दूरी है उसको डी लिखा जाता है। तो mu equal to E into D का मान जितना अधिक होगा, जैसे बात है ई और डी जितना अधिक होंगे उतना म्यू ज़्यादा होगा, तो जितना अधिक होगा द्विध्रुव आघूर्ण का मान उतना ही अधिक होगा। यह एकल घूर्णन आबंध पर लागू होता है। यह एकल घूर्णन आबंध मतलब एकल मतलब एक जो बंध है उसमें ये फार्मूला लागू होता है। जैसे एच सी एल में एक बंध होता है सिंगल बॉन्ड, एच बी आर में भी एक बंध होता है सिंगल बॉन्ड। आघूर्ण अणु जैसे एच टू ओ टू तथा एन टू आदि द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। H two O two N two आदि का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। उसका कारण है कि दोनों एच हैं, इसमें दोनों ओ टू हैं, इसमें दोनों एन मतलब एन टू है, मतलब दोनों एन है, इसमें दोनों ओ है, इसमें दोनों एच हैं। तो जाहिर सी बात है कि कोई ध्रुव ही नहीं बनेगा। जब ध्रुव ही नहीं बनेगा तो ये प्लस माइनस नहीं होगा, तो घूमने का चांस ही नहीं है। इसलिए द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है, क्योंकि इन अणुओं में आवेश विभाजित नहीं होता है। बताया कि ध्रुव तभी बनेगा जब प्लस और माइनस चार्ज होंगे, यानी आवेश विभाजित होगा। अतः द्विध्रुव आघूर्ण ध्रुवीय एवं अध्रुवीय अणुओं में अंतर स्पष्ट करता है। तो एक चीज ये भी स्पष्ट हो गई कि जो द्विध्रुव आघूर्ण है यह ध्रुवीय और अध्रुवीय अणुओं में अंतर भी स्पष्ट करता है। अब दूसरा क्या है, आयनिक प्रतिशतता ज्ञात करने में। अब कोई हमारे पास अणु है, उसका कितना परसेंट भाग आयनिक है, कितना परसेंट भाग सहसंयोजी है, ये सब अगर निकालना है तो हम द्विध्रुव आघूर्ण से निकाल सकते हैं। तो आयनिक प्रतिशतता भी बताता है कि एच सी एल है जैसे, तो कितने प्रतिशत आयनिक है। अब ये आयनिक प्रतिशतता हम लोग निकालते कैसे हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो एच सी एल का जो द्विध्रुव आघूर्ण होता है वो होता है one point zero three dioptre, ठीक ना। अब इतना ये दिया गया है हमको प्रयोग के द्वारा, अब हम कैलकुलेशन के द्वारा कितना निकल के आएगा उसको देखते हैं। तो यदि एच सी एल सौ परसेंट आयनिक है तब प्रत्येक इकाई पर एक इकाई आवेश होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर ये हंड्रेड परसेंट आयनिक है, हमारा एच सी एल तो प्रत्येक इकाई यानी जो प्रत्येक यूनिट होगी उस पर एक इकाई आवेश होगा। तो कुल मिलाकर एच सी एल में जो H plus और सी एल माइनस बनेगा उस पर आवेश की बात की जा रही है। तो एक इकाई आवेश यहाँ 4.8 point eight into ten to power minus ten, ये देखिए गलत लिखा है, ई एस यू होना चाहिए। ई एस यू में चार्ज जो भी हो, कुल मिला के इतना गलत लिखा है। और जो चार्ज है इस पर भी डाउट है इसलिए क्योंकि H plus और सी एल एक जो चार्ज होता है उसका मान 1.6 point six into ten to power minus उन्नीस कुलाम होता है। आगे हम लोग पढ़ेंगे, परंतु जो दिया है उसको हम समझाए दे रहे हैं और आगे जब क्वेश्चन करेंगे तो खुद ही स्पष्ट हो जाएगा, या तो क्वेश्चन में दिया रहेगा चार्ज इसमें इतना चार्ज है, तो वैसे इसने इतना माना है कि 4.8 point eight into ten to power minus ten E S U. देखिए यहाँ पर लिखा भी है, इसको समझते हैं। ई एस यू तो ये इसका मात्रक हो जाएगा द्विध्रुव आघूर्ण का। कुल मिलाकर इतना आवेश है कुलाम में हुए जो भी क्वेश्चन में दिया गया है, तो इसमें कमेंट्स नहीं कर सकते। तो आबंधी दूरी, अब दूरी की बात करें क्योंकि हमको द्विध्रुव आघूर्ण करने के लिए आवेश और दूरी की जरूरत है, तो दूरी 1.275 एंगस्ट्राम। अब देखिए जो भी दूरी है आवेश है उसने दे दिया है, जो भी होगी प्रयोग द्वारा निकला होगा तो दे दिया है। अब उसका मान निकाले हैं तो 100 परसेंट आयनन गुणधर्म के लिए क्या करेंगे, ई इंटू डी है इसका मान म्यू के लिए, तो वो ई का वैल्यू रखेंगे 4.8 point eight into ten power minus ten दिया गया है और ये दूरी है 1.275 एंगस्ट्राम, इसको सेंटीमीटर में बदला है तो ये आ गया ten to power minus eight. तो सॉल्व किया तो आ गया 6.12 point one two into ten to power minus अट्ठारह ई एस यू। इसको डायोप्टर में बदलेंगे तो आ जाएगा 6.12 डायोप्टर। अब इसको समझ लीजिए, ten to power minus eighteen है, ये हट गया है, केवल इतना मानिए इतना डायोप्टर हो गया, तो ई एस यू कैसे डायोप्टर में बदलेगा इसको समझ लीजिए। अब आयनिक प्रतिशतता अगर निकाली जाए तो जो प्रायोगिक मान दिया गया है और जो कैलकुलेटेड मान हम लोगों ने निकाला है, तो प्रायोगिक मान बटे कैलकुलेटेड मान गुणे हंड्रेड, तो प्रयोग द्वारा 1.03 आता है और हमने जो निकाला वो आ गया 6.12, सौ का गुणा कर देंगे तो आ जाएगा सोलह दशमलव तिरासी प्रतिशत। तो ये हम लोग इस तरह से प्रतिशतता निकाल लिया। आगे कह रहा है कि द्विध्रुव आघूर्ण का और भी काम है अणुओं की आकृति ज्ञात करने में, तो अणुओं की आकृति भी हम द्विध्रुव आघूर्ण से ज्ञात कर सकते हैं। तो अणुओं की आकृति ज्ञात करने में द्विध्रुव आघूर्ण महत्वपूर्ण गुणधर्म होता है। ऐसा अणु जिसमें तीन या अधिक परमाणु होते हैं के लिए द्विध्रुव आघूर्ण महत्वपूर्ण है। तो अणुओं की आकृति ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है। तो अणुओं की आकृति ज्ञात करने में द्विध्रुव आघूर्ण महत्वपूर्ण गुणधर्म होता है।
तो आकृति कैसे ज्ञात करते हैं? ऐसा अणु जिसमें तीन या अधिक परमाणु होते हैं के लिए द्विध्रुव आघूर्ण महत्वपूर्ण है। तो तीन या तीन से अधिक अगर परमाणु है तो उसके लिए द्विध्रुव आघूर्ण महत्वपूर्ण होता है। यदि किसी अणु में एक या अधिक ध्रुवीय आबंध होते हैं और वो रेखीय नहीं है, यदि एक द्विध्रुव आघूर्ण होता है, जैसा कि जल का अणु एच के लिए द्विध्रुव आघूर्ण 1.84 डायोप्टर होता है और अमोनिया म्यू बराबर 1.49 डायोप्टर, यानी अमोनिया का द्विध्रुव आघूर्ण 1.49 डायोप्टर होता है, के लिए आकृति बंकित होती है। तो अभी हम पीछे पढ़ भी चुके हैं, इसमें दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों का जोड़ा होगा जिसके कारण आकृति बंकित होगी। इसी प्रकार एन एच थ्री का बनाएंगे तो उसमें जो है भी यही कंडीशन होगी, तो उसका सबका द्विध्रुव आघूर्ण बता दिया और बता दिया आकृति इनकी बंकित यानी मुड़ी हुई होती है। जिन अणुओं में म्यू बराबर जीरो होता है वे अणु रेखीय आकृति के होते हैं। जिनका जो है द्विध्रुव आघूर्ण जीरो होगा वो रेखीय होते हैं, जैसे C O two, B F three, H C H four तथा सी सी एल फोर आदि। ये देखिए थोड़ा सा गलत दिया है, यहाँ पर सी ओ टू तो रेखीय होगा, ये, ये B F three, C H four, C C L four ये रेखीय नहीं होंगे। सी सी एल फोर टेट्राहेड्रल होगा, ये, ये भी टेट्राहेड्रल होगा, चतुष्फलकीय जिसको कहते हैं, और बी एफ थ्री हमारा त्रिकोणीय प्लेनर होगा, त्रिकोणीय समतलीय। कहने का मतलब है कि सारे जो अणु होंगे उनके बीच के जो कोण होंगे वो इस तरह बैलेंस होंगे कि एक दूसरे के प्रभाव को निष्क्रिय करेंगे, ये कहने का मतलब। तो ये हमारा आ गया। अब अगला क्वेश्चन आ जाता है सत्रहवां। तो सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि विद्युत ऋणात्मकता को परिभाषित कीजिए, यह इलेक्ट्रॉन बंधुता से किस प्रकार भिन्न है। तो देखिए विद्युत ऋणात्मकता सहसंयोजी आबंध, देखिए ध्यान दीजिए बहुत बड़ी बात, सहसंयोजी आबंध की बात हो रही है। तो सहसंयोजी आबंध में किसी परमाणु की वो क्षमता जिसके कारण आबंधी इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करता है विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। तो जब कोई सहसंयोजी आबंध होता है तो अगर उसमें दो परमाणु होते हैं तो जो परमाणु अपनी ओर इलेक्ट्रॉन को खींचता है तो कहते हैं वो ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है और वही उसकी विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। विद्युत ऋणात्मकता अणु में परमाणु के इस गुणधर्म को दर्शाती है। परमाणु के गुण, विद्युत ऋणात्मकता अणु में परमाणु के इस गुणधर्म को दर्शाती है, जबकि इलेक्ट्रॉन लब्ध यानी इलेक्ट्रॉन गेन एकल परमाणु के गुणधर्म को दर्शाती है। जबकि अगर हम इलेक्ट्रॉन लब्ध की बात करेंगे तो एक अकेला परमाणु इलेक्ट्रॉन को अपने ओर खींचता है, उस गुण को इलेक्ट्रॉन लब्ध या इलेक्ट्रॉन गेन कहेंगे। ठीक ना? तो इस प्रकार से इसको परिभाषित करेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 आ जाता है, कह रहा है द्विध्रुवी सहसंयोजी आबंध से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। द्विध्रुव द्विध्रुव सहसंयोजी आबंध से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। तो ध्रुवीय सहसंयोजी आबंध, ध्रुवीय सहसंयोजी आबंध, जैसा हमने बताया कि सहसंयोजी आबंध हो और उसमें दोनों जो परमाणु हो उनमें धन और ऋण चार्ज आ जाए, यानी दो ध्रुव बन जाए, तो उसी को ध्रुवीय सहसंयोजी आबंध कहेंगे। तो सहसंयोजी आबंध से बंधे परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता समान नहीं होती है। अगर कोई सहसंयोजी आबंध है उसमें विद्युत ऋणात्मकता समान नहीं है, जैसे कि एच और एफ, तो एच जो है इससे एफ ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है, तो एच एफ अणु में इलेक्ट्रॉन एफ परमाणु की ओर आकर्षित होते हैं। क्यों? क्योंकि एफ की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, क्योंकि इसकी विद्युत ऋणात्मकता अधिक होती है। तो एच एफ बनाया, तो यहाँ पर देखिए एच के पास एक इलेक्ट्रॉन है और एफ के पास हमारे नौ हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन एच का लेकर के दो दो चार दो छः दो आठ ये पूरे हो गए। नौ का मतलब कहने का मतलब ये है कि ये आठ, नौवें, सातवें वर्ग का तत्व है हमारा ये फ्लोरीन, तो इसकी बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन होंगे, एक हाइड्रोजन का ले लिया तो आठ पूरे हो गए, दो दो चार दो छः दो आठ। और हाइड्रोजन की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, एक ही कक्षा होती है। अब पहली कक्षा में दो ही इलेक्ट्रॉन अगर हैं तो भी वो अष्टक कंप्लीट माना जाता है। तो एक इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन का लेकर के एच के पास भी देखिए दो हो गए। तो ये जब ऐसे बना तो एच प्लस और एफ माइनस डेल्टा बना, क्योंकि फ्लोरीन ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है तो इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच करके माइनस डेल्टा यानी आंशिक ऋणावेश आ जाएगा, इस पे आंशिक धनावेश आ जाएगा। अब ये एक बांड बना दिया क्योंकि एक ही बांड बन पाएगा एच एफ के बीच में, इधर प्लस डेल्टा लिख दिया, इधर माइनस डेल्टा, जहां प्लस डेल्टा तथा माइनस डेल्टा आवेश क्षमता को दर्शाते हैं। अब अगला उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित अणुओं को आबंधों की बढ़ती आयनिक प्रकृति के क्रम में लिखिए, यानी आयनिक कौन सबसे ज्यादा है उसको बाद में लिखना। तो किसी अणु में यदि परमाणुओं में विद्युत ऋणात्मकता का अंतर अधिक होता है तो अणु अधिक आयनिक होता है। जाहिर सी बात है कि जितनी विद्युत ऋणात्मकता का अंतर अधिक होगा तो जिसकी कम है उसके इलेक्ट्रॉन को और आसानी से खींच लेगा ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक वाला, तो धन चार्ज और ऋण चार्ज बनने की संभावनाएं प्रबल हो जाएंगी। तो जिसमें जितना ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता का अंतर होगा उसमें वो उतना ज़्यादा आयनिक होगा। तो यहाँ पर देखिए एल I F की बात करें तो एल आई हमारा पहले वर्ग में है, एफ हमारा सातवें में है। तो सातवें में है तो सातवें के ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होते हैं। फोन हमने बताया था आपको F O N, fluorine oxygen nitrogen, बहुत ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है। और एल आई हमारा पहले वर्ग में है तो जितना हम बताए थे कि बाईं तरफ जितना ज़्यादा दूर होगा <clears throat> उतना ज़्यादा विद्युत धनात्मक होगा। तो एल आई बहुत ज़्यादा विद्युत धनात्मक है, फ्लोरीन बहुत ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है, इसलिए सबसे ज़्यादा आयनिक ये होगा। अब इसके बाद आ जाते हैं के टू ओ में। तो ऑक्सीजन देखिए छठवें में है, यहाँ पर देखिए ये पहले में था, फ्लोरीन सातवें में था, तो पहला सात बहुत दूर का अंतर है। और ये के पहले में है, के पहले में है, L I N A K R B C S, तो के पहले में है, पहला और छः, ये सात था ये छः, तो इससे कम है, तो के टू ओ। अब यहाँ पर देखिए सात सात, दोनों सातवें सातवें में है, तो इसलिए ये इससे भी कम है। और यहाँ पर देखिए दोनों छः छः, ये सात सात में है, ये छठवें वर्ग में है दोनों, तो इससे और कम है। और ये पांचवें में है और दोनों एन एन है, तो इसलिए सबसे कम है। तो इसको ध्यान दीजिए। सबसे ज़्यादा देखिए आवर्त सारणी में दूरी पहला सातवें में बहुत दूर है सबसे ज़्यादा, छठवां पहला कुछ पास है इससे कम, सातवां सातवां बहुत पास है इससे कम, छठवां छठवां, ये सातवां सातवां है, छठवां छठवां, तो इससे कम। यहाँ पर जो है ये पांचवा है, दोनों पांचवें में है कि एन एन एक ही परमाणु है, तो सबसे कम। तो इस प्रकार से समझना है इसको, और इसकी बारीकी को हम जब नीट का अनुसार करेंगे और अच्छे से समझेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। कह रहा है C H three C double O H के नीचे दी गई ढांचा संरचना सही है, परंतु कुछ आबंधित त्रुटियां दर्शाए गए एस टी कम लिखी सही लुई संरचना लिखी है। कुछ आबंध त्रुटिपूर्ण दर्शाए गए हैं, यानी बंध जो है सही नहीं है। तो देखिए कार्बन की बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दूसरे चार परमाणु से संयोग करके चार आबंध ही बना सकता है। यहाँ पर दो तीन चार पाँच, कार्बन के पांच आबंध हो गए, इसलिए ये गलत हो गया। अब इसका सही संरचना देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार कर दिया गया। अब यहाँ पर ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, कार्बन के जो है बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन जो है अगर दो इलेक्ट्रॉन कार्बन के ले ले तो अष्टक कंप्लीट हो जाएगा, तो दो इलेक्ट्रॉन लेकर के दो दो चार दो छः दो आठ अष्टक कंप्लीट कर लिए, डबल बॉन्ड बना लिया। और कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन इधर उपयोग में आ गए, दो इस ऑक्सीजन और कार्बन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयर करके एकल आबंध बना लिया, यानी सिंगल बॉन्ड बना लिया। तो इसके दो तीन चार, चार आबंध यहाँ भी हैं। यह ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन का एक आबंध है, यहाँ पर दो दो चार दो छः दो आठ, इसका भी अष्टक कंप्लीट है। तो सारी अष्टक कंप्लीट है और आबंध भी जितने जिसके पास होना चाहिए है, इसलिए संरचना सही है। अब अगर ये आबंध हटाएंगे तो डॉट डॉट करके लुईस संरचना बना लीजिए। तो दो एक एकल बंध है तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, इधर भी एकल बंध है तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, इधर भी एकल बंध है तो दो इलेक्ट्रॉन, इधर भी एकल बंध है तो दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ डबल बॉन्ड है तो चार इलेक्ट्रॉन, तो दो दो चार हो गए। ये पहले थे तो ऐसे बना दिए, यहाँ पर दो पहले से तो ऐसे बना दिए, एकल बंध है तो दो इलेक्ट्रॉन, इधर एकल आबंध है तो दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन से एक बंध, चार इलेक्ट्रॉन से दो बंध, छह इलेक्ट्रॉन से तीन बंध बनते हैं। जनरली तीन ही बंध बनते हैं पूरे रसायन शास्त्र में सामान्य तौर पर। अब अगला क्वेश्चन आ जाता है 21 नंबर। तो आज बस यहीं तक। अब 21 नंबर की स्टडी अब हम लोग अगले लेक्चर से करेंगे।